Hello friends, I am professor Rakesh Aswani, study tips channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और 200 टक्का 500 टक्का मैं गारंटी दे सकता हूं। स्क्रीन पे भले मैंने 100% लिखा है, लेकिन मैं उससे ज़्यादा आपको गारंटी देने के लिए तैयार हूं कि ये आपको एग्जाम में 4 मार्क के लिए कंफर्म आएगा, प्लस 1 मार्क का ऑब्जेक्टिव इसके ऊपर आ सकता है, यानी कम से कम ये 5 मार्क आपको बोर्ड में दिलाने वाला है। थोड़ा इंपॉर्ट, थोड़ा सा अगर, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से सुनते हो, थोड़ा भी अगर आप इस वीडियो को ध्यान से सुनते हो तो आपको ये बेनिफिट मिल सकता है। तो इस डिस्टिंग्विश में आपके 4 मार्क का डिस्टिंग्विश आएगा, प्लस 1 मार्क का ऑब्जेक्टिव इसमें से कवर हो सकता है। इस वीडियो में मैं जो चीज़ें आपको बता रहा हूँ एकदम सिंप्लीफाई करके बता रहा हूँ, आपको किताब लेने की भी ज़रूरत नहीं है, बस आप में इसको देखते रहना है, समझते जाना है। आप 2-3 बार भी वीडियो देखोगे ना तो आपको डिस्टिंग्विश अपने आप याद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम जो है डिस्टिंग्विश कवर करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम क्या है? District commission, state commission and national commission. District commission, state commission and national commission का आज हम डिस्टिंग्विश देखने जा रहे हैं एकदम ही सिंपल वर्ड्स पे। सबसे पहला पॉइंट ये रहा आपके सामने स्क्रीन पे। फ्रेंड्स, इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें बेसिक बता दूं ताकि आपको डिस्टिंग्विश समझने में आसानी हो। फ्रेंड्स, ये जो district commission, state commission, national commission क्या है, ये 3 टायर मस्टरी है। कभी-कभी एग्जाम में 1 मार्क का ऑब्जेक्टिव आता है। 3 टायर यानी 3 लेवल पे ये कंज्यूमर कोर्ट काम करती है। District Commission डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करती है, State Commission स्टेट लेवल पे काम करती है और National commission अपने नेशनल लेवल पे यानी पूरे देश में काम करती है। तो सबसे छोटा कोर्ट कौन सा है? District Commission है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करती है। उससे बड़ा कोर्ट State Commission है जो स्टेट लेवल पे काम करती है और उससे बड़ा कोर्ट National commission है जो नेशनल लेवल पे काम करती है। इतना क्लियर हो दोस्तों? तो अब ये जो कोर्ट है ये कंज्यूमर को बेनिफिट देने के लिए बनाए गए हैं। तो पहला पहला पॉइंट जो दिया है meaning what is district commission, तो वो क्या है? कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम। ये जो 4 वर्ड मैंने पढ़े आप देखो सब जगह सेम लिखे हुए हैं। कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम क्या होता है? कंज्यूमर का डिस्प्यूट सॉल्व करने के लिए एक फोरम यानी कोड बनाया गया है। तो consumer dispute redressal forum at district level. District commission में क्या बताएंगे, कौन से लेवल पे काम कर रहा है? डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। State Commission पे क्या बताएंगे? स्टेट लेवल पे। National commission में क्या बताएंगे? नेशनल लेवल पे। सिर्फ एक वर्ड चेंज करना है, ध्यान से देखिएगा, आप आसानी से लिख सकते हो। सिर्फ एक साइड आपने पढ़ लेना है, बाकी दो साइड आप अपने आप बना सकते हो। रिपीट करता हूं, consumer dispute redressal forum at district level established by state government is known as district commission. इसको State Commission में कैसे लिखेंगे? Consumer dispute redressal forum at the dash level, at the स्टेट लेवल। इसको एस्टेब्लिश किसने किया? स्टेट गवर्नमेंट ने। It's called state commission. Other side कैसे लिखेंगे? National commission में कैसे लिखेंगे friends? Consumer dispute redressal forum, consumer dispute redressal forum at the national level established by central government is known as national commission. ये याद रखना है। फर्स्ट टू में स्टेट गवर्नमेंट है और लास्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट है। State government, state government, national government, district level, state level, national level, बाकी पूरा सेम है, आप लिख सकते हो। पहला पॉइंट आपका जबरदस्त होना चाहिए ताकि आपको स्कोर करने में आसानी हो। चलिए दोस्तों देखते हैं पॉइंट नंबर टू। ये जो कोर्ट है इसका हेड प्रेसिडेंट कौन होता है? तो सिंपल है, जो हाईलाइट किए हुए वर्ड्स है। District Commission का हेड कौन होगा? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज। State Commission का हेड कौन होगा? हाई कोर्ट जज। और National commission का जज जो हेड कौन होगा, प्रेसिडेंट कौन होगा? सुप्रीम कोर्ट जज। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज, हाई कोर्ट जज, सुप्रीम कोर्ट जज। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। वो जज सिटिंग भी हो सकता है या रिटायर्ड भी हो सकता है। तो सिंपल है दोस्तों, हेड कौन होगा? District Commission में हेड कौन होगा फ्रेंड्स? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज। State Commission में हेड कौन होगा? हाई कोर्ट जज। और National commission में हेड कौन होगा? सुप्रीम कोर्ट जज। बस इतना सिंपल है, आप लिख सकते हैं आराम से उसको। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, पॉइंट नंबर थ्री। मेंबर, कितने मेंबर होंगे? दो, चार, चार, बाकी पूरा सेम है, आप लिख सकते हो। District Commission में प्रेसिडेंट के अलावा दो मेंबर्स होंगे, प्रेसिडेंट के अलावा दो मेंबर्स। State Commission में भी प्रेसिडेंट के अलावा कितने मेंबर्स होंगे? चार। और National commission में चार, दो, चार, चार, ये आपने रखना है। तो कैसे लिखना है? Two members as may be prescribed in consultation with the central government. वहां पे टू के जगह खाली फोर हो जाएगा, बाकी सेम है। और वहां पे four members as may be prescribe जैसे बोला गया है। सिंपल है दोस्तों, लिख पाएंगे आप। Okay, next is membership tenure, यानी मेंबर जो होते हैं उनका पीरियड कितने समय के लिए वो अपॉइंट किए जाते हैं। फ्रेंड्स स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, आपके लिए पढ़ाई करने में आसानी होगी। नहीं भी लिया तो टेंशन नहीं है, आपको वीडियो सुनते सुनते भी आप याद कर सकते हो। तो District Commission की बात करें तो उसके जो मेंबर्स होते हैं, कितने मेंबर्स होते हैं यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले बताया था, टू मेंबर्स होते हैं। तो उनका मेंबरशिप का जो टर्म है या तो पांच साल होगा या फिर five years of age, whichever is earlier. अगर आपके पांच साल पहले पूरे हो जाते हैं तो आपको अपना मेंबरशिप आपका टर्मिनेट हो जाएगा। अगर पांच साल खत्म होने से पहले आप सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाते हैं अगर, तो भी आपका मेंबरशिप खत्म हो जाएगा, दोनों में से जो पहले होगा। तो यहाँ पे पांच साल और सिक्सटी फाइव ईयर्स है, जबकि State Commission में जो मेंबर्स होते हैं उनका टेन्योर, उनका मेंबरशिप का पीरियड कितना है? फाइव ईयर्स तो सेम है और सिक्सटी सेवन ईयर्स, फाइव ईयर्स और सिक्सटी सेवन, वहां पे सिक्सटी फाइव, वहां पे सिक्सटी सेवन। और अदर साइड देखोगे तो फाइव ईयर्स और सिक्सटी सेवन ईयर्स तो सेम है, लेकिन जो प्रेसिडेंट होगा प्रेसिडेंट होगा उसका जो एज रहेगा वो 70 इयर्स तक है, विच एवर इज अर्लियर। या तो 5 साल के लिए वो पीरियड संभालेंगे, अपने टर्म को संभालेंगे, या फिर उनका 70 इयर्स का अगर एज हो जाता है प्रेसिडेंट का तो विच एवर इज अर्लियर। तो कैसे याद करना है, 65, 67, 67 प्लस प्रेसिडेंट के लिए 70। आई रिपीट, 65, 67, 67 प्लस प्रेसिडेंट के लिए 70। इस तरह से थोड़ा याद कर लेना है। दो चार बार इसको रिवाइज करेंगे तो आप लिख पाएंगे। इसमें आपको आउट ऑफ मार्क्स मिलने चाहिए, वो हिसाब से तैयारी करके जाना। ऐसे मौके दोस्तों बार बार नहीं मिलते, तो बहुत अच्छे से तैयारी कर लेनी है। Okay, next one is area covered. ये तो मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ। तो कैसे लिखेंगे, district commission covers a particular district, state commission cover, covers a particular state and national commission covers the entire nation. पूरा देश कवर करता है, एंटायर कंट्री कवर करता है। सिंपल है दोस्तों। ओके, तो देखिए कैसे हमारे 5 पॉइंट्स कवर हो गए। 10 मिनट में आपका डिस्टिंग्विश तैयार हो सकता है अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो, विद इन 10 मिनट्स। यस, ये मेरा आप पे भरोसा है और आप कर सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा, अच्छा लगे तो लोगों तक फॉरवर्ड जरूर कीजिएगा। आप अच्छा काम करोगे तो आपको भी बेनिफिट मिलेगा। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। Point number 6 is monetary jurisdiction, यानी आप केस कहाँ फाइल करोगे डिपेंड करता है कि आपके साथ क्या अमाउंट की चीटिंग हुई है। अगर आपका अमाउंट की लिमिट की बात करें तो वहां पे ध्यान से देखो, अगर 1 करोड़ या उससे कम का आपको कॉम्पेंसेशन चाहिए, आपकी कंप्लेन 1 करोड़ या उससे कम की लेकर है अमाउंट की, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, तो आप District Commission के पास जाओगे। लेकिन अगर अबव 1 करोड़ आपको पैसा चाहिए, अप टू 10 करोड़ तक कहां जाओगे? State Commission के पास जाओगे। और अबव 10 करोड़ के ऊपर अगर अमाउंट है तो कहां जाओगे? National commission के पास। 1 करोड़ है तो अप टू 1 करोड़ या उससे कम भी है तो कहां जाओगे? District commission. Above 1 crore up to 10 crore कहां जाओगे? State Commission के पास। और अबव 10 करोड़ तो कहां जाओगे? National commission के पास। तो फ्रेंड्स, कैसे उसको लिखना है? It entertain complaints where the value of goods and service paid as consideration up to rupees 1 crore. Same other side भी, it entertain complaints where the value of goods और services paid as consideration above rupees 1 crore and up to rupees 10 crore. और लास्ट में it entertain complaints where the value of goods and services paid as consideration above rupees 10। एकदम सिंप्लीफाई करके इसको बनाया गया है ताकि आपको जल्द से जल्द याद हो सके। फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा सिंपल नहीं हो सकता। आपको मैं चैलेंज दे सकता हूं, अगर आपने कभी इससे सिंपल पढ़ा हो तो I promise आपने कभी नहीं पढ़ा होगा, तो वो हिसाब से काम कीजिएगा।
नेक्स्ट, अपील। अब क्या होता है कि कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया, ऑर्डर यानी जो डिसीजन दिया, अगर कोई भी पार्टी उससे सेटिस्फाइड नहीं तो वो अपील कर सकती है। अपील कर सकते हैं जो हाई लेवल की कोर्ट होगी। फॉर एग्जाम्पल District Commission ने कोई ऑर्डर दिया, आप उससे सेटिस्फाइड नहीं है तो आप अपील कहां करोगे? उससे बड़ी कोर्ट कौन सी? State Commission. वैसे State Commission से भी आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिला तो कहां अपील करोगे? National commission के पास। आप वहां गए, उन्होंने जो डिसीजन दिया उससे भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप कहां अपील करोगे? सुप्रीम कोर्ट के पास। अगर सुप्रीम कोर्ट ने आपको जो जजमेंट दिया उससे भी सेटिस्फाइड नहीं हो तो घर बैठने का किधर जाने का नहीं, आपको फील हो सकता है, इससे बड़ा कोर्ट नहीं है। जोक्स अपार्ट, आपको ये कंसेप्ट समझा तो किस तरह से किसको अप्लाई करना है ये क्लियर है। ऑर्डर जो पास किया गया है अगर आप उससे सेटिस्फाइड नहीं तो अपील करोगे। District Commission के खिलाफ कहाँ जाओगे? State Commission के पास। State Commission के खिलाफ कहाँ जाओगे? National commission के पास। National commission के ऑर्डर के खिलाफ कहाँ जाओगे? सुप्रीम कोर्ट के पास। पीरियड बताया गया है, फर्स्ट में 45 डेज है, बाकी दोनों में 30 डेज है। याद करना है 45 डेज और बाकी दो में 30 days from the date of such order. Simple है, पढ़ के देखते हैं। Appeal against the district commission can be made to state commission. Appeal against district commission जो है can be made to state commission from the within a period of 45 days, within a period of 45 days from the date of such order. लिख सकते हैं, वहां पे भी सेम है। Appeal against the state commission can be made to state commission के खिलाफ कहां अपील कर सकते हैं? National commission के पास, वो भी विद इन 30 डेज। वहां 45 डेज था या 30 डेज है from the date of such order. Other side देखिए, National commission में appeal against the National commission can be made to Supreme Court within a period of 30 days of such order. Clear है, यहां तक समझा? 30 days from the date of such order, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, मतलब अभी आपको बाय बाय बोलने का टाइम आ गया है। यस, आपने इस डिस्टिंग्विश को बहुत ध्यान से सुना, इसके लिए सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद दे दूं, बाकी चीजें तो मैं आपको बता ही रहा हूं। तो फ्रेंड्स, ये स्कोरिंग टॉपिक और बोर्ड एग्जाम में आना ही आना है, तो ये 5 में से 5 मार्क्स आपको मिलने चाहिए। कैसे, थोड़ी देर पहले मैं आपको बता चुका हूं। अगर आपको मेरे और वीडियोस देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। दूसरा, मैंने आपके लिए I am P questions के पार्ट 1 पार्ट 2 अपलोड करके रखे हैं, बस उसको पढ़िए, उसके बाहर आपका बोर्ड का पेपर नहीं आएगा, I promise, 500 टक्का गारंटी है। तीसरी बात, मैंने आपके लिए रिवीजन लेक्चर्स के 3 पार्ट बनाए हैं, उसको भी देख के स्क्रीनशॉट लेते जाओगे ना तो आप पढ़ के लिख सकते हो। मतलब आपने जो एक साल में नहीं किया ना, सॉरी सवा साल में नहीं किया ना, टाइम ज़्यादा हो गया ना भाई, आपको सफिशिएंट टाइम मिला, तो इतने टाइम के अंदर जो चीज़ें आपने नहीं की है तो वो आप अभी कर सकते हो। बस ये तीन रिवीजन लेक्चर्स को आपने ध्यान से सुनना है। उसमें से अगर कोई टॉपिक आपको ज़्यादा डिटेल में चाहिए तो उसके अलग से वीडियोस अपलोडेड हैं, डिस्क्रिप्शन में कई सारे लिस्ट आपको मिल जाएंगे। अगर नहीं भी मिलता है तो आपके सामने स्क्रीन पे कुछ चीज़ें हैं, आप जैसे ही मेरे चैनल study Tips पे क्लिक करोगे ना, होम पेज ओपन होगा, वहाँ पे आपको एक वर्ड दिखेगा प्लेलिस्ट, वहाँ पे आप क्लिक करोगे ना तो आपको चैप्टर वाइज और स्टैंडर्ड वाइज जो है फोल्डर्स आपको दिखाई देंगे। जिस चैप्टर का, जिस स्टैंडर्ड का आपको वीडियो देखना है वहां पे मिल जाएगा। वीडियोस कुछ पुराने भी हैं, कुछ नए भी हैं, आप वो हिसाब से ध्यान से देखिएगा। अभी मैंने नए वीडियोस फिर से बना के अपलोड करने स्टार्ट किए हैं, नए तरीके से चीज़ें सिखा रहा हूँ, डिटेल में सिखा रहा हूँ, ताकि स्टूडेंट्स को ये बेनिफिट मिल सके और वो एग्जाम में मैक्सिमम स्कोर कर सके। Thank you all for your love and support.